हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आपका त्रिकोणमिति का प्रश्नावली नंबर 8A का ये पार्ट 4 है। फ्रेंड्स, इसके पहले आप सभी को 1 से लेकर 21 तक सवाल हल करवा दिए गए हैं। अभी तक फ्रेंड्स उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाके उसको आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज आप सभी को 22 नंबर के आगे सभी सवालों को हल करके बताएंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये आपके सामने सवाल है। देखिए, आपका 22 नंबर का सवाल है, यदि कॉस थीटा बराबर यम अपान एन तो tan theta minus cot theta का मान ज्ञात करना है। यह आपके बोर्ड के लिए फ्रेंड्स ये इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। इसको आप इंपॉर्टेंट जरूर कर लीजिएगा 22वें नंबर को, ठीक है। ये बोर्ड में आपके पूछा जा चुका है। देखिए फ्रेंड्स, इस सवाल को आप लगाएंगे कैसे, चलिए इसको हल करके आपको समझाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये 22 नंबर का आपके सामने सवाल है, इसको हल करते हैं, ठीक है। देखिए इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ cos theta upon m upon n दिया है, यहाँ tan theta minus cot theta का मान आपको पता करना है। फ्रेंड्स, यदि tan theta और कॉट थीटा का मान आपको पता रहता है, यहाँ डायरेक्ट रख के उसको हल कर लेते हैं, लेकिन आपको यहाँ पे नहीं पता है तो आप करेंगे क्या, यहाँ पे आप कॉस थीटा का फार्मूला रखिए पहले। कॉस थीटा का देखिए फ्रेंड्स, अभी तक आप सभी वीडियो देखे होंगे तो अभी तक सभी फार्मूले आपको अच्छे प्रकार से याद हो गए होंगे, ठीक है। देखिए कॉस थीटा बराबर होता है आधार अपान कर्ण होता है, ठीक है। और फ्रेंड्स देखिए कॉस थीटा का मान कितना दिया है, यम अपान एन दिया है, ठीक है। यानी कि यहाँ से आपका आधार कितना पता चला, आधार पता चला कि स्मॉल एन यम, और कर्ण क्या है आपका, कर्ण आपका हो गया स्मॉल एन। देखिए friends, tan theta cot theta का मान ज्ञात करने के लिए आपको तीन भुजा पता होना चाहिए, जिसमें आधार पता है, कर्ण पता है और लंब नहीं पता है, लंब पता करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, लंब पता करने के लिए आपको पाइथागोरस प्रमेय लगाना पड़ेगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे लिखिएगा पाइथागोरस प्रमेय, पाइथागोरस प्रमेय, ठीक है। अब पाइथागोरस प्रमेय फ्रेंड्स सभी को याद हो गया होगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे पाइथागोरस प्रमेय क्या है, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए यहाँ कर्ण का मान दिया है एन, यानी एन का स्क्वायर हो जाएगा, आधार दिया है यम तो यम का स्क्वायर हो जाएगा प्लस लंब का स्क्वायर, ठीक है। देखिए एन स्क्वायर, यम को पक्षांतर करेंगे तो माइनस एम स्क्वायर हो जाएगा बराबर लंब का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से आपको लंब से आपको स्क्वायर हटाना है तो क्या करेंगे, लिखेंगे दोनों पक्षों का रूट लेने पर, यहाँ पे लिखिए दोनों पक्षों का रूट यानी करड़ी, ठीक है, करड़ी लेने पर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे लिख लीजिए, लिख लिए आप, यहाँ पे करड़ी में क्या हो जाएगा, करड़ी में होगा N square minus M square बराबर करड़ी में क्या हो जाएगा, यहाँ पे लंब का स्क्वायर हो जाएगा, यही होगा फ्रेंड्स। देखिए इसका वर्गमूल तो निकलेगा नहीं, जब नहीं निकलेगा तो क्या करेंगे, N square minus M square इसी प्रकार रहने देंगे, लेकिन यहाँ से क्या हो जाएगा, आपका करड़ी हट जाएगा, यहाँ स्क्वायर है तो इसका क्या हो जाएगा, वर्गमूल लंब स्क्वायर का लंब हो जाएगा, ठीक है। आपका लंब भुजा पता चल गया। अब देखिए फ्रेंड्स आपको अगला स्टेप में करना क्या है, आपको देखिए यहाँ पे आधार पता चल गया, कर्ण पता चल गया और लंब पता चल गया, तीनों भुजा पता चल गया। अब यहाँ पे जो आपको ज्ञात करना है, देखिए टेन थीटा काट थीटा, तो पहले यहाँ टेन थीटा का मान निकालिए, ठीक है। देखिए टेन थीटा बराबर फार्मूला क्या होता है, टेन थीटा का निकाल लीजिएगा, फिर उसके बाद काट थीटा का, दोनों मान यहाँ से निकालिएगा। देखिए चलिए निकालते हैं। यहाँ पे टेन थीटा का फार्मूला होता है फ्रेंड्स, लंब बटा के आधार होता है, ठीक है। देखिए लंब का मान कितना दिया है, लंब का मान यह है, रूट में कितना है, रूट में है आपका N square minus M square upon आधार का मान क्या है, आधार के यम है तो यहाँ पे यम कर लीजिए, ठीक है। इसी तरह काट थीटा का फार्मूला क्या होता है, तो आधार अपान लंब होता है, ठीक है, आधार अपान लंब। अब यहाँ देखिए फ्रेंड्स आपका आधार कितना है, तो आधार देखेंगे तो यम है, तो यहाँ पे आधार यम रखिए, लंब कितना है, रूट में N square minus M square होगा, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए आपको मान किसका किसका ज्ञात करना है, tan theta minus cot theta का, तो यहाँ पे चलिए हल करते हैं। देखिए कैसे हल होगा, यहाँ पे हल कीजिए, क्या है, tan theta minus cot theta का मान ज्ञात करना है, इतना लिखिए। लिखने के बाद आपका टेन थीटा यहाँ पे कितना मान है, रूट में ना, इसको पूरा लिखिए, रूट में N square minus M square upon कितना है, यम है तो यम कर लीजिए, माइनस काट थीटा का मान कितना है, यम अपान रूट में क्या होगा, N square minus M square हो गया, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स क्या करेंगे आप, इसको हल करेंगे। देखिए तिरिया गुणा करें, इसका इसमें गुणा कीजिए, ठीक है। जब इसका इसमें करेंगे तो रूट हट जाएगा तो क्या हो जाएगा, गुणा करेंगे तो N square minus M square हो जाएगा, और यम का यम करेंगे तो माइनस कितना हो जाएगा, यम स्क्वायर हो जाएगा, अपान यम का इसमें करेंगे गुणा तो क्या हो जाएगा, यम रूट में N square minus M square हो जाएगा, बराबर। देखिए ये एन स्क्वायर हुआ, यम स्क्वायर यम स्क्वायर जुटेगा सजाती है तो क्या हो जाएगा, माइनस टू M square upon M root में N square minus M square, ठीक है। और फ्रेंड्स जो यहाँ पे ये आया है और यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है, यही आंसर होगा। और फ्रेंड्स ये आपके बोर्ड के एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है, ठीक है। तो इस प्रश्न को आप अच्छे से हल कर लीजिएगा और समझ लीजिए, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को हल करते हैं। देखिए फ्रेंड्स आपके सामने तेईस नंबर का सवाल है, यदि कास ए इक्वल टू पाँच बटा के तेरह तो sine A minus cot A upon two tan A का मान ज्ञात करना है। जैसे आपको ऊपर वाला सवाल बता दूं सेम टू सेम उसी प्रकार लगेगा। देखिए किस प्रकार से हल करेंगे, तो ये तेईस नंबर का देखिए आपके सामने सवाल है, देखिए इसको हल करते हैं। जैसे बताएं, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है कि आपका कास ए है ना, यहाँ पे इसका फार्मूला रखिए पहले। देखिए कास ए, ठीक है, कास ए बराबर अभी फ्रेंड्स बताएं आपको आधार अपान क्या हो जाएगा, कर्ण हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे कितना है, पाँच बटा के तेरह दिया है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, आधार का मान कितना हो जाएगा, आधार का मान पाँच और कर्ण का मान कितना हो जाएगा आपका, तेरह हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे आधार पता चल गया, कर्ण पता चल गया, तीसरी भुजा लंब पता करेंगे। अब क्या करेंगे, लंब पता करने के लिए पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे पाइथागोरस प्रमेय, यहाँ से पाइथागोरस प्रमेय लगाइए। फ्रेंड्स यदि जितने सवाल बता रहे हैं आपको, यदि इतना सवाल आप देख लेते हैं ना तो आपको सभी फार्मूला याद हो जाएगा, ठीक है, एकदम याद हो जाएगा और पूरे सवाल आपको आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है। इसलिए कि एक ही फार्मूला बार बार प्रयोग हो रहा होगा, देख रहे होंगे आप तो आपको पता चला होगा कि एक ही फार्मूला को बार बार कास साइन टेन यही फार्मूला बार बार आ रहा है। तो एक ही चीज़ का फार्मूला बार बार आने से आपको क्या हो जाएगा, वो याद हो जाएगा। देखिए पाइथागोरस पर, पर में क्या, कर्ण का स्क्वायर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है, हो गया आपका। अब यहाँ पे मान रख दीजिए, कर्ण कितना है, तेरह है तो तेरह का स्क्वायर कीजिए। आपका आधार कितना है, पाँच है तो पाँच का स्क्वायर कर लीजिए। लंब कितना है, लंब पता करना है तो यहाँ पे लंब रहने दीजिए, लंब का स्क्वायर कर लीजिए। देखिए तेरह का स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा, एक सौ उनहत्तर, पाँच का स्क्वायर पच्चीस प्लस लंब का स्क्वायर रहने दीजिए यहाँ पे। अब एक सौ उनहत्तर होगा, पच्चीस को पक्षांतर तो माइनस पच्चीस हो जाएगा और बराबर क्या होगा, लंब का स्क्वायर, ठीक है। अब एक सौ उनहत्तर में से पच्चीस घटाइए तो कितना होगा, एक सौ चौवालीस बचेगा, यहाँ पे हो जाएगा लंब का स्क्वायर। देखिए स्क्वायर हटाना तो क्या करेंगे, फिर वही दोनों पक्षों का कर लीजिए, यहाँ पे लिखेंगे दोनों पक्षों का करणी लेने पर, ठीक है। अब यहाँ पर करणी ले लीजिए दोनों पक्षों का, यहाँ पे लिखेंगे करणी में 144 बराबर रूट में कितना हो जाएगा, लंब का स्क्वायर हो जाएगा। देखिए 144 का वर्गमूल कितना होता है, 144 को होता है वर्गमूल 12, ठीक है, और ये लंब हो जाएगा, ठीक है, लंब यानी कि लंब आपका पता चल गया ना। देखिए लंब क्या पता चल गया, लंब हो गया आपका 12। यहाँ से आपका आधार पता चल गया, कर्ण पता चल गया और लंब पता चल गया। और देखिए किसका बस मान ज्ञात करना है। देखिए आपको साइन का टेन, ठीक है, तो इसका पहले निकाल लेते हैं कि इसका मान क्या होगा। देखिए पहले यहाँ पे लिखिए साइन, साइन ए, फिर इसके अलावा क्या लिखेंगे, काट ए निकालेंगे, फिर इसके अलावा टेन ए, ठीक है। ये सब मान जब पता चलेगा तभी तो इसी में रखेंगे तो हल होगा। देखिए अब क्या करेंगे, इसका फार्मूला रखिए। साइन ए का फार्मूला होता है लंब अपान कर्ण, लंब अपान कर्ण हो गया। लंब का मान कितना आया है, लंब का मान देख लीजिए फ्रेंड्स, एक बार याद कर लीजिए, लंब का मान 12 है, यहाँ लंब का मान अब 12 रखेंगे। कर्ण का मान कितना है, कर्ण है आपका 13, तो 13 रख लीजिए, ठीक है, हो गया। यहाँ काट ए का फार्मूला होता है आधार अपान लंब होता है, ठीक है, लंब होता है। यहाँ पे आधार का मान कितना है, आधार है आपका 5, लंब कितना है 12, तो यहाँ पे 12 कर लीजिए, ठीक है। आधार 5 हो गया और लंब कितना है 12, तो 12 कर लिए। यहाँ पे टेन ए का फार्मूला होता है लंब बटा के आधार होता है, यहाँ फार्मूला लिखिए लंब अपान आधार। अब यहाँ पे लंब का मान 12 है तो 12 कीजिए, आधार 5 है तो 5 कर लीजिए, ठीक है। देखिए साइन ए काट ए टेन ए जो पता चला है, जो मान ज्ञात करना है इसी में रख के सिर्फ आपको हल करना है। चलिए हल करते हैं। देखिए यहाँ पे लिखते हैं सवाल को क्या ज्ञात करना है आपको, पहले उस सवाल को लिख लेते हैं। यहाँ पे साइन ए माइनस काट ए अपान टू टेन ए, इसी का मान ज्ञात करना है। चलिए यहाँ पे रख लेते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे रखेंगे तो कितना है, साइन ए का मान कितना है, तो साइन ए का मान है बारह बटा के तेरह, तो यहाँ पे लिखेंगे बारह तेरह माइनस, चलिए यहाँ पे दिखा देते हैं, काट ए का मान कितना है पाँच बटा के बारह है, तो यहाँ लिखेंगे पाँच बटा के बारह, ठीक है, अपान कीजिए। और यहाँ पे दो गुणे टेन ए का मान कितना है, टेन ए का मान है बारह बटा के पाँच। इसी को बस हल करना, चलिए हल करते हैं। देखिए फ्रेंड्स इसका इसमें गुणा करेंगे तिरियक ना, बारह के बारह में करेंगे तो एक सौ चौवालीस होगा माइनस तेरह के पाँच में करेंगे तेरह पाँच पैंसठ अपान, अब तेरह के बारह में कर लीजिए गुणा ना, देखिए तेरह के बारह में करेंगे तेरह दुना के छब्बीस, तेरह के तेरह दुना के छब्बीस हो गया आपका, दो हासिल लगा, तेरह के तेरह, तेरह दो पंद्रह हो जाएगा इसके बटा में, ठीक है। देखिए अंश का अंश में दो के बारह में करेंगे तो बारह दुना के चौबीस होगा अपन पाँच हो जाएगा। अब देखिए क्या करेंगे, एक सौ चौवालीस में से पैंसठ घटा लीजिए पहले, तो एक सौ चौवालीस में से जब पैंसठ घटाएंगे, देखिए चौदह में से पाँच गया कितना हो जाएगा, चौदह में से पाँच गया नौ होगा, और यहाँ से तेरह, तेरह में से छः गया सात होगा, अपान एक सौ छप्पन है तो एक सौ छप्पन कर लीजिए। इसके बटा में कितना है चौबीस, अपान कितना है पाँच है, ठीक है। अब इतना करने के बाद फ्रेंड्स देखिए क्या करेंगे, यहाँ से कर लेते हैं। देखिए सेवेंटी नाइन है, उन्यासी अपान एक सौ छप्पन, अब बटा के बटा है तो गुणा का चिन्ह बनाएंगे, ये पलट जाएगा यानी पाँच ऊपर चला जाएगा और कितना आ जाएगा नीचे चौबीस आ जाएगा, ठीक है। अब खाली अंश का अंश में गुणा कर लीजिए, पाँच के इसमें करेंगे पाँच नौ पैंतालीस होगा, पाँच नौ पैंतालीस हासिल चार लगा, पाँच से तो पैंतीस, छत्तीस सैंतीस और उनतालीस, कितना होगा उनतालीस, तीन सौ पंचानवे हुआ। अब एक सौ छप्पन का चौबीस में गुणा कर लीजिए, चलिए एक सौ छप्पन का चौबीस में गुणा करके दिखाते हैं। एक सौ छप्पन का चौबीस में देखिए चार छः का चौबीस हो जाएगा, चार पाँच बीस दो बाईस, चार एकम चार दो छः, देखिए दो छः का बारह, दो पाँच दस एक ग्यारह, दो एक दो एक तीन, ठीक है। देखिए चार दो दो चार पाँच एक छः तीन, कितना है छत्तीस चौंतीस ना, तो यहाँ पे लिखेंगे कितना छत अपान छत्तीस चौवालीस, कितना फ्रेंड्स छत्तीस चौवालीस आया तो छत्तीस चौवालीस लिखेंगे हम। और फ्रेंड्स ये जो आएगा यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए आप गुणा यहाँ पे जो है ना आप आसानी सिंपल तरीके से, सॉरी दोस्तों फ्रेंड्स आपका जो आंसर होगा तीन सौ पंचानवे अपान सैंतीस चौवालीस होगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ गुणा करने पे मिस्टेक हो गया था, छः में एक हम नहीं जोड़े थे सात होगा, ठीक है, यहाँ पे मिस्टेक हो गया तो आपका आंसर ये होगा। चलिए अब अगले प्रश्न को देखते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे जो आपका अगला नंबर का सवाल है, देखिए यहाँ पे आपका जो तेईस तो हो गया कंप्लीट। अब आपका चौबीसवां सवाल है, विस्तृत उत्तरीय प्रश्न है। यदि टेन थीटा बराबर चार बटा के तीन तो सिद्ध कीजिए कि टू साइन थीटा माइनस तीन cos theta upon two sine theta plus three cos theta बराबर माइनस एक बटा के सत्रह। अब इस सवाल को फ्रेंड्स आपको लगाना है, तो देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे जैसे चौबीस नंबर का सवाल है, देखिए इसको एकदम सिंपल तरीका से फ्रेंड्स लगा के आपको बताते हैं। यहाँ देखिए चौबीस नंबर का सवाल है आपका, यहाँ पे टेन थीटा का मान आपका दिया है, टेन थीटा पर कितना दिया है चार बटा के तीन। आपको फ्रेंड्स यहाँ पे सिद्ध करना है कि टू साइन थीटा माइनस तीन कास थीटा अपान, ठीक है, टू साइन थीटा प्लस तीन कास थीटा बराबर माइनस एक बटा के सत्रह, ठीक है। अब देखिए इसको कैसे आप हल करेंगे। अब फ्रेंड्स देखिए आपको जैसे यहाँ पे साइन थीटा कास थीटा का मान पता रहता तो इसका मान रख के डायरेक्ट आप हल कर लेते हैं। देखिए इसको आप सिंपल तरीका से कैसे हल कर सकते हैं, आपको हल करके बताते हैं। यहाँ पे टेन थीटा है तो टेन थीटा का फार्मूला रख लीजिए आप। टेन थीटा का जब फार्मूला रखेंगे तो क्या होता है फार्मूला, लंब बटा के आधार होता है, लंब बटा के आधार लिखिए। टेन थीटा का मान कितना दिया है, चार बटा के तीन, तो यहाँ पे हो जाएगा चार बटा के तीन। आपका लंब कितना हुआ, तो लंब आपका हो जाएगा चार, और आधार कितना हो जाएगा, आधार होगा आपका तीन हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे लंब पता है, आधार पता है, तो आपको तीनों भुजा पता होना चाहिए, जिसके लिए हम पाइथागोरस प्रमेय लगा के कर्ण पता कर सकते हैं, ठीक है, जिससे हम साइन थीटा और कॉस थीटा का मान निकाल के यहाँ पे रख के हल करें, ठीक है। तो यहाँ पे पाइथागोरस प्रमेय आप लगाइए। देखिए जब पाइथागोरस प्रमेय लगाना है तो यहाँ पे लिख लेते हैं, यहाँ पे लिखिए पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय, ठीक है। अब पाइथागोरस प्रमेय तो फ्रेंड्स अब तक याद हो गया होगा आपको, ठीक है। कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर और यहाँ पे प्लस लंब का स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे मान रख लेते हैं। यहाँ पे देखिए कर्ण का स्क्वायर है, रहने दीजिए, यही पता करना। आधार का मान कितना दिया है, तीन, तो तीन का स्क्वायर कर लीजिए। लंब कितना दिया है, चार, तो यहाँ पे चार का स्क्वायर कर लीजिए। यहाँ पे कर्ण का स्क्वायर बराबर तीन का स्क्वायर तो लिखिए नौ होगा, चार का स्क्वायर चार चौका सोलह होगा। यहाँ पे होगा कर्ण का स्क्वायर बराबर नौ और ये सोलह जोड़ लीजिए तो कितना होगा, पच्चीस होगा। फ्रेंड्स यहाँ से स्क्वायर हटाने के लिए क्या लिखेंगे, लिखेंगे दोनों पक्षों का, दोनों पक्षों का करणी लेने पर, ठीक है, करणी लेने पर। जब करणी लेंगे देखिए फ्रेंड्स क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पे पूरा देख लीजिए क्या लिखे हैं तब करणी लेने पर। यहाँ पे करणी में हो जाएगा आपका कर्ण का स्क्वायर बराबर करणी में कितना होगा, पच्चीस, ठीक है। अब यहाँ पे कर्ण क्या हो जाएगा, कर्ण बराबर पच्चीस का वर्गमूल कितना होगा, पाँच। और देखिए यही आपका क्या आया, कर्ण का मान हो गया। यहाँ से आपको लंब पता चल गया, आधार पता चल गया और कर्ण पता चल गया ना। अब फ्रेंड्स आप क्या करेंगे कि यहाँ पे जो दिया है, देखिए यहाँ पे क्या दिया है आपका, साइन थीटा दिया है, कॉस थीटा। पहले साइन थीटा और कॉस थीटा का पहले मान ज्ञात कर लीजिए। तो यहाँ पे लिखिए साइन थीटा और यहाँ पे लिख लीजिए कॉस थीटा। पहले इसका मान ज्ञात करके इसमें रख के हल करेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए साइन थीटा का फार्मूला होता है लंब बटा के कर्ण होता है, ठीक है। यहाँ पे मान रख लीजिए, लंब का मान चार है तो चार रखिए, कर्ण का मान पाँच है तो पाँच रख लीजिए, हो गया, ठीक है। कॉस थीटा का फार्मूला होता है आधार अपान क्या होता है, कर्ण होता है। यहाँ पे आधार का मान है आपका तीन, तो तीन कीजिए, और कर्ण का मान पाँच है तो पाँच कर लीजिए, ठीक है। ये मान आप पता कर लीजिए साइन थीटा का और कॉस थीटा का, और बस इसमें क्या करके रख के आपको हल करके कितना लाना, माइनस एक बटा के सत्रह लाना है। अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, अब इस सवाल को हल करना है तो पहले यहाँ पे इसको लिखते हैं। देखिए चलिए लिखते हैं इसके नीचे, यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पर लिखिए, क्या लिखेंगे, left hand side. Left hand side में कितना आपका है, देखिए ये टू साइन थीटा माइनस तीन कास थीटा अपान कितना है टू साइन थीटा प्लस तीन कास थीटा, और लाना कितना है आपको देखिए एक लिख के बता दें, माइनस एक बटा के सत्रह लाना है, ठीक है। यहाँ पे इसका मान रख के आपको माइनस एक बटा के सत्रह आना चाहिए। चलो हल करते हैं, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पे दो गुणा साइन थीटा का मान कितना है, देखिए साइन थीटा का मान है चार बटा के पाँच, यहाँ रखेंगे चार बटा के पाँच, माइनस के चिन्ह माइनस बनाए, तीन गुणे कास थीटा का मान कितना है तीन बटा के पाँच है, तो तीन बटा के पाँच कर लीजिए और इसके पूरा बटा में कर लिए। देखिए दो गुणा साइन थीटा का मान कितना है चार बटा के पाँच, तो चार बटा के पाँच रख लीजिए, प्लस तीन गुणा कास थीटा का मान कितना है, कास थीटा का तीन बटा के पाँच है, तीन बटा के पाँच कर लीजिए। अब इसी को हल करके आपको माइनस एक बटा के सत्रह लाना है, तो चलिए इसको हल करते हैं। देखिए कैसे हल कर लेंगे, चलिए हल करते हैं। देखिए दो का आठ चार में करेंगे, दो चौको आठ और बटा के कितना हो जाएगा पाँच, माइनस तितली के नौ और नौ बटा कितना हो जाएगा पाँच हो जाएगा। इसी प्रकार नीचे देखिए कितना है दो चौको आठ बटा के पाँच प्लस तितली के नौ और बटा के पाँच हो गया ना। अभी देखिए इस सवाल को यहाँ पे हल कर लेते हैं। देखिए जब आपका हर बराबर है तो अंश में से घटा दीजिए, तो आठ देखिए नौ में से आठ घटेगा तो कितना बचेगा एक, नौ में से घटाए नौ के सामने माइनस चिन्ह तो माइनस लेंगे, अपान कितना है पाँच है तो पाँच कर लीजिए, हो गया इसके बटा में, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए हर बराबर है तो नौ और आठ जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा सत्रह और बटा के पाँच है तो यहाँ पे क्या करेंगे आप पाँच कर लेंगे। देखिए बटा के बटा के माइनस एक बटा के पाँच, जब बटा के बटाते तो गुणा करेंगे, अब नीचे का भिन्न पलट देते हैं तो कितना हो जाएगा पाँच बटा के सत्रह हो जाएगा और ये पाँच से पाँच कट जाएगा, कितना हो जाएगा जब कटेगा तो माइनस एक बचेगा और नीचे से सत्रह बच जाएगा। और देखिए फ्रेंड्स यही आपको हल करके लाना था कि इसको इसका मान हल करके माइनस एक बटा सत्रह आ रहा है कि नहीं। जब इसको हल किए हैं तो माइनस एक बटा सत्रह आया है और जैसे ही ये आएगा तो आप इसके नीचे लिखिएगा कि लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है, बराबर राइट हैंड साइड। इसको लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड भी लिख सकते हैं, या इसी को आप लिख सकते हैं इति सिद्धम लिख सकते हैं, या हिंदी में बायां पक्ष बराबर दायां पक्ष भी लिख सकते हैं। तो इसमें से कुछ भी आप लिख दीजिएगा, आपको सही हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देख लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स आपका 25 नंबर का सवाल है, यदि tan थीटा बराबर चौबीस बटा के सात तो सिद्ध कीजिए कि sine theta minus cos theta upon sine theta plus cos theta बराबर सत्रह बटा के इकतीस आपको लाना है। तो देखिए आपका ये कैसे आएगा। अभी आपको जो 24 नंबर का सवाल बताएं सेम टू सेम इसी प्रकार 25 नंबर का भी सवाल है। तो चलिए इसको हल करके आपको बता देते हैं कितना है, 24 है ना, अरे सॉरी दोस्तों 25 है तो 25 को हल करते हैं। यहाँ पे क्या दिया है tan थीटा का मान दिया है, तो यहाँ पे लिखिए tan थीटा बराबर चौबीस अपन कितना है सात है। आपको सिद्ध क्या करना है, आपको सिद्ध करना है कि sine theta minus Cos theta upon sine theta plus cos theta equal to कितना होगा, सत्रह बटा के इकतीस होगा। हो गया सत्रह बटा के इकतीस। अब देखिए इसको हल करते हैं। यहाँ पे टेन थीटा का पहले फार्मूला लिख के तीनों भुजा पहले पता कीजिए, है ना। तो देखिए यहाँ पे टेन थीटा का फार्मूला आपको याद हो गया, अभी लिखे थे, क्या लिखे थे कि लंब बटा के आधार होता है, क्या होता है, लंब अपान आधार, ठीक है। लंब कितना मान दिया, चौबीस, चौबीस बटा के सात दिया है ना टेन थीटा का मान, यानी लंब आपका हो गया चौबीस और आधार कितना हो गया आपका, आधार हो गया सात, ठीक है। अब यहाँ से आपको कर्ण पता करना पड़ेगा, तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा पाइथागोरस प्रमेय, ठीक है। पाइथागोरस प्रमेय लिखिए, पाइथागोरस प्रमेय, पाइथागोरस प्रमेय लिख लिए। अब पाइथागोरस प्रमेय अभी तक आपको याद हो गया, क्या है पाइथागोरस प्रमेय फ्रेंड्स, देखिए क्या है, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे कर्ण का स्क्वायर रहने दीजिए। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आधार कितना दिया था, आधार दिया है सात, यहाँ पे सात का स्क्वायर कर लीजिए। लंब कितना दिया है चौबीस, चौबीस का स्क्वायर कर लीजिए। देखिए कर्ण का स्क्वायर सात का स्क्वायर सात सते उनचास और पाँच चौबीस का स्क्वायर कितना होगा, पाँच सौ छिहत्तर होता है, ठीक है फ्रेंड्स। अब इसको जोड़ लीजिए, देखिए कर्ण का स्क्वायर बराबर, देखिए जोड़ेंगे नौ छः पंद्रह होगा, सात चार ग्यारह एक बारह होगा, पाँच एक छः, छः सौ पच्चीस होगा, ठीक है। अब यहाँ से स्क्वायर हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों पक्षों का कर्ण लेना पर, दोनों पक्षों का करणी लेने पर, ठीक है, लिख लीजिए इतना। अब देखिए यहाँ कर्ण में क्या हो जाएगा, कर्ण का स्क्वायर बराबर छः सौ पच्चीस, यहाँ कर्ण हो जाएगा, यानी कर्ण अब तो पता चल गया ना कर्ण क्यों होता है, छः सौ पच्चीस का वर्गमूल कितना होता है, पच्चीस होता है, ठीक है। यानी कर्ण आपका कितना आया, कर्ण आ गया आपका पच्चीस, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स लंब पता हो गया, आधार पता हो गया, कर्ण पता हो गया। अब आपको साइन थीटा और कॉस थीटा का मान पहले निकालना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे निकाल लीजिए, यहाँ पे साइन थीटा लिखिए पहले बराबर, और यहाँ पे कॉस थीटा निकाल लीजिए बराबर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या है फ्रेंड्स, साइन थीटा बराबर फार्मूला होता है लंब अपान कर्ण होता है, लंब अपान कर्ण। लंब का मान है चौबीस तो चौबीस रखिए, और कर्ण कितना आया पच्चीस तो पच्चीस कर लीजिए, चौबीस बटा के पच्चीस हो गया। इसी तरह कॉस थीटा का फार्मूला क्या होता है फ्रेंड्स, तो कॉस थीटा का आपका होता है आधार अपान कर्ण होता है, ठीक है। आधार का मान है सात तो सात कीजिए, कर्ण का मान पच्चीस है तो पच्चीस कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स इतना साइन और कास का मान निकाले तो अब जो यहाँ पे सवाल लिखा है उसको लिख लेते हैं। देखिए सवाल क्या है आपका कि sine theta minus cos theta upon, ठीक है, यहाँ पे देखिए sine theta upon cos theta, यहाँ पे लिखेंगे sine theta plus cos theta बराबर, देखिए आपका यही सवाल हम लिख देते हैं ना, सत्रह बटा के इकतीस है, ठीक है, सत्रह बटा के इकतीस हो गया। अब फ्रेंड्स देखिए आपको क्या करना है कि साइन थीटा और कास थीटा का मान रख, देखिए साइन थीटा का मान कितना है चौबीस बटा के पच्चीस माइनस कास थीटा का मान कितना है सात बटा के पच्चीस, और इसके बटा में है ना कितना है इसके बटा में साइन थीटा का मान कितना हुआ आपका चौबीस अपान पच्चीस प्लस कास थीटा का मान कितना है सात अपान पच्चीस। इसी को हल करके आपको कितना लाना है सत्तर बटा के इकतीस। चलिए इसको हल करते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका आधार बराबर है तो चौबीस में से सात घटा दीजिए तो कितना बचेगा, चौबीस में से सात घटाएंगे तो सत्रह होगा, अपान कितना है पच्चीस है तो पच्चीस कर लीजिए, और इसके बटा में चौबीस में सात जोड़ दीजिए तो कितना हो जाएगा इकतीस अपान कितना हो जाएगा पच्चीस है तो पच्चीस कर लीजिए, ठीक है। क्या हो जाएगा सत्रह बटा के इकतीस, अरे सॉरी तो सत्रह बटा के पच्चीस, ठीक है, अंश वाला लिख लिए। और जब बटा के बटा रहता है तो यहाँ क्या करता है गुणा के चिन्ह बनाएंगे, ये वाला भिन्न नीचे वाला बदल जाता मतलब पलट जाता है, यानी पच्चीस बटा कितना हो जाएगा इकतीस। देखिए पच्चीस से पच्चीस कटेगा, आपका बच रहा है यहाँ पे कितना सत्रह, और कितना बचेगा बटा के इकतीस। और देखिए फ्रेंड्स यही आपको हल करके लाना था, कितना लाना था सत्रह बटा के इकतीस, और ये देखिए कितना लाना था सत्रह बटा के इकतीस, और आपका आया कितना है आंसर सत्रह बटा के इक्कीस। तब क्या लिखेंगे, जब सिद्ध करने वाला सवाल होता है तो इसको लिखते हैं कि लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड। लास्ट में इसको जरूर लिखिए, लिखा जाता है ना, जैसे ये पता चला कि दोनों पक्ष आपका बराबर है और यही आंसर हो जाता है फ्रेंड्स। ये क्या हो जाता है आपका आंसर हो जाता है कि दोनों पक्ष आपके बराबर होते हैं, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को हल कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स आपका ये पच्चीस नंबर का सवाल तो हल हो गया। अब लगाते हैं छब्बीस नंबर का सवाल क्या है, यदि टेन ए बराबर एक और टेन बी बराबर रूट में थ्री तो निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। फ्रेंड्स ये जो सवाल है ना ये इंपॉर्टेंट है, ये आपके बोर्ड के एग्जाम में आ चुका है और चौबीस नंबर का भी सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में आ चुका है। तो इन जितने भी इंपॉर्टेंट सवाल आपको बता रहे हैं फ्रेंड्स इसको आप एक दो बार तीन बार जरूर लगा लीजिएगा, ठीक है। ये छब्बीस नंबर का सवाल तो आ चुका है ना, दो हज़ार तेईस के एग्ज़ाम जो अभी हुआ है बोर्ड का उसमें ये सवाल आ चुका है। तो इस सवाल को आप ध्यान से ज़रूर लगाइएगा। इसी प्रकार के सभी इंपॉर्टेंट सवाल आपको बताते रहेंगे। देखिए क्या है कि आपको टेन ए का मान दिया, टेन बी का मान दिया है और cos A cos B minus sine A sine B का मान ज्ञात करना है। तो देखिए इसको कैसे करेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे दिया है छब्बीस नंबर का सवाल क्या है कि टेन ए दिया है, टेन ए बराबर एक, ठीक है। फिर इसके बाद दिया टेन बी। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा कि टेन ए बराबर एक है, तो आप ए देखिए यहाँ कोण क्या लिखा है, ए लिखा है ना, तो ए के हिसाब से पहले कास ए और साइन ए का मान ज्ञात करना पड़ेगा। तो इसके लिए क्या होगा कि आपको तीनों भुजा पता होना चाहिए। तो अब यहाँ पे क्या करेंगे कि फिर वही जो अभी सवाल लगा रहे थे ना कि टेन ए बराबर फार्मूला क्या है, लंब अपान आधार है, क्या है, लंब अपान आधार। देखिए आपका टेन ए का मान कितना दिया, एक दिया है ना, तो इसको आंसर हर बनाने के लिए आप हर में एक ले सकते हैं, ठीक है, ये ले लिया जाता है, जिसे एक के एक में भाग देंगे तो एक ही आएगा, तो मान में किसी प्रकार का परिवर्तन होता नहीं है। तो यहाँ से क्या करेंगे फ्रेंड्स कि यहाँ से देखिए लंब कितना आया आपका, देखिए लंब है एक और आधार कितना है आपका, आधार देखिए फ्रेंड्स कितना है, आधार एक है तो एक कर लीजिए। अब देखिए तीसरी भुजा पता करने के लिए पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे, तो यहाँ पर लिखेंगे पाइथागोरस प्रमेय, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप सीखते रहिए फ्रेंड्स, बस इस वीडियो का आप अंत तक देख लेंगे ना तो आपके लिए त्रिकोणमिति एकदम सिंपल हो जाए और सभी सवाल आप चुटकियों में लगाना शुरू कर देंगे, ठीक है। आपको एक ही सवाल बार बार देखिए बता रहे हैं। देखिए क्या है, कर्ण का स्क्वायर बराबर यहाँ पे क्या होगा, आधार का स्क्वायर, यहाँ पे हो जाएगा लंब का स्क्वायर। देखिए कर्ण का मान पता करना है तो कर्ण का स्क्वायर रहने दीजिए, आधार का मान कितना एक, एक का स्क्वायर कीजिए और लंब का मान भी एक है तो एक का स्क्वायर कर लीजिए। देखिए एक का स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा, पहले कर्ण का स्क्वायर देखिए एक का स्क्वायर एक और यहाँ पे प्लस एक का स्क्वायर एक हो गया। यहाँ पे कर्ण का स्क्वायर बराबर एक प्लस एक कितना होगा दो। यहाँ से स्क्वायर हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों पक्षों का लिखिएगा कि कर्ण लेने पर, चलिए आपको बार बार लिख रहे हैं, यहाँ पे नहीं लिखेंगे तो यहाँ पे डायरेक्ट लिख लेते हैं, कर्ण ले लेते हैं दोनों पक्षों का। तो कर्ण का स्क्वायर और कर्ण में कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, कर्ण बराबर आपका हो जाएगा रूट में दो, यानी कर्ण पता चल गया ना आपको। अब देखिए करना क्या है यहाँ पे, देखिए आपका लंब पता चल गया, आधार पता चल गया और क्या पता चल गया, कर्ण पता चल गया। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स क्या है सवाल में, यहाँ जब कोण ए था तो कोण ए के हिसाब से कास ए भी ज्ञात करना है और साइन ए। तो देखिए यहाँ पे पहले क्या ज्ञात करेंगे, कास ए, तो यहाँ पे लिखिए कास ए <clears throat> सॉरी, और क्या ज्ञात करना है, साइन ए ज्ञात करना है। कोण ए दिया है तो कोण ए के अकॉर्डिंग आपको ज्ञात करना पड़ेगा। तो देखिए अब यहाँ फार्मूला लिख लीजिए, कास ए का फार्मूला होता है आधार अपन क्या होता है, कर्ण होता है। आधार अपन कर्ण हो गया, आधार कितना दिया एक और कर्ण कितना है रूट में टू, दो आया तो रूट में दो कर लीजिए। इसी प्रकार साइन ए का फार्मूला होता है लंब अपन आधार होता है, सॉरी दोस्तों लंब अपन कर्ण होता है, ठीक है। लंब का मान कितना है एक है तो एक कीजिए, कर्ण का मान कितना है रूट में दो है तो रूट में दो कर लीजिए, ठीक है, इतना हो गया। देखिए जब यहाँ पे ए था कोण ए के हिसाब से कास ए और साइन ए ज्ञात कर लिए, जो कि इसमें सवाल में दिया है कास ए और साइन ए। अब देखिए यहाँ पे कोण बी दिया है तो बी के हिसाब से कास बी और साइन बी ज्ञात करना पड़ेगा। तो चलिए इसको ज्ञात करते हैं, पहले इसको लिख लेते हैं। क्या है कि यहाँ पे दिया है आपका कि टेन बी दिया है ना, देखिए पहले लिख लेते हैं तो फिर सवाल आपको दिखाते हैं। टेन बी का मान दिया है रूट में तीन। चलिए इसको देखिए, अब इसको भी इसी तरह पाइथागोरस प्रमेय लगा के तीनों भुजा ज्ञात करेंगे, ठीक है। यहाँ टेन बी का फार्मूला लिखिए, फिर से लिखिए, ठीक है, जितने बार आता है बार बार लिखा कीजिए। फार्मूला क्या है, टेन का लंब बटा के आधार ही है, लंब अपन आधार लिख लीजिए, लिख लिए। टेन बी का मान दिया है रूट में तीन। देखिए ये अभी देखिए यहाँ पे अंश और हर है तो इसको बनाने के लिए एक ले लेंगे। यहाँ पे लंब का मान आपका पता चल गया कितना, लंब का पता चल गया रूट में तीन और आधार पता चल गया आपका एक, एक हो गया। अब यहाँ पाइथागोरस प्रमेय लगाइएगा, यहाँ पे पाइथागोरस प्रमेय, ठीक है। जब पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे तो फार्मूला क्या है, कर्ण का स्क्वायर बराबर क्या होगा, आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर कर लीजिए, हो गया, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है, कर्ण का स्क्वायर, आधार कितना है, आधार एक है तो एक का स्क्वायर कर लीजिए। लंब कितना है, रूट टू है तो रूट थ्री है तो थ्री का कर लीजिए स्क्वायर, एक का स्क्वायर एक और इसका कितना होगा, तीन होगा। यहाँ कर्ण बरा कर्ण का स्क्वायर बरा कितना होगा, तीन एक चार। अब लिखिएगा दोनों पक्षों को कड़ी लेने पर, ठीक है, तो हम डायरेक्ट कड़ी ले लेते हैं, आप लिख लीजिएगा हिंदी में, ठीक है। कर्ण का स्क्वायर बराबर कड़ी में कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। यहाँ पे कर्ण बराबर कितना होगा, चार का वर्गमूल दो। यहाँ पे आपको कर्ण पता चल गया ना। अब देखिए क्या करेंगे, आपको जो सवाल दिया था सवाल दिखा देते हैं पहला सवाल में देखिए कास बी और साइन बी दिया था, कास बी और साइन बी का पहले मान ज्ञात कर लीजिए, ठीक है। चलिए यहाँ पे क्या करते हैं कि कास बी मान ज्ञात करते हैं, इसके अलावा फिर साइन बी का मान ज्ञात कर लेते हैं, ठीक है। इसी का मान रखना है सब तो ज्ञात होना चाहिए। कास बी का क्या फार्मूला होता है, अभी बताए थे कि आधार अपन क्या होता है, कर्ण होता है। आधार का मान कितना दिया है, एक है तो एक कीजिए, कर्ण का मान दो है तो दो कर लीजिए। साइन बी का फार्मूला होता है लंब अपान कर्ण होता है, क्या होता है, लंब अपान कर्ण। लंब का मान कितना दिया है आपका, लंब का मान देखिए यहाँ पे कितना है, लंब है रूट तीन है, रूट तीन कर लीजिए। कर्ण कितना है, दो, दो कर लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स यही सब आपको रखना है। तो सवाल क्या है, सवाल को लिख लेते हैं। देखिए आप पहले सवाल को देख लीजिए, cos A cos B minus sine A sine B, इसी को लिखना है। तो चलिए लिख लेते हैं, क्या दिया है यहाँ पे, cos A cos B minus sine A sine B, ये दिया है सवाल में। यहाँ पे मान रखिए, चलिए डायरेक्ट मान रख देते हैं फ्रेंड्स। देखिए आप कास ए साइन ए और कास बी साइन बी सभी लिखे होंगे। कास ए का मान देखिए एक बटा के कड़ी दो आया था गुणा, कास बी का मान कितना आया, देखिए कास बी का मान एक बटा के दो है तो एक बटा के दो कर लेंगे माइनस साइन ए का मान आया था एक बटा के कड़ी में दो और साइन बी का मान कितना आया था, कड़ी में तीन बटा के दो। बस मान रख लीजिए जस्ट, ठीक है। देखिए जब इसका मान रखें तो गुणा कीजिए, देखिए एक के एक में करेंगे एक हो जाएगा, और रूट दो का दो में करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। एक का करेंगे इसमें तो कितना हो जाएगा, कड़ी में तीन हो जाएगा, दो का करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो रूट टू हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका क्या है कि आधार बराबर है, तो हम इसको क्या करेंगे, इसको घटाना है तो घटाइए, जोड़ना है तो घटाए, जोड़ना है तो जोड़िए। देखिए एक में से कड़ी तीन तो घटेगा नहीं, तो क्या हो जाएगा, एक माइनस रूट तीन अपान ये कितना हो जाएगा, दो कड़ी में दो। और फ्रेंड्स जो ये आ रहा है आपका ना, तो यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ तक आपके 26 तक सवाल हल करवा दिए हैं। इसके आगे आपको नेक्स्ट वीडियो में कुछ समय के बाद वीडियो अपलोड कर देंगे, उसमें आप जाके अगले सवाल देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।